अब आप सोचोगे मैम यहाँ पर बिजली कैसे आ गई, बिजली तो कहीं और ही थी, थी ना। अब आपने सुना होगा ये जो फंक्शन है ये तो न्यूरॉन का होता है, तो फिर ये मसल कैसे? तो इसीलिए वो खुद ही हार्ट बीट करता है, तभी हार्ट को जब बाहर रखो तो वो अपने आप बीट करने लगता है, रुकता नहीं है। तो इसी एक्शन पोटेंशियल से मैंने क्या कहा, ये करंट की तरह है, यही हार्ट को क्या करता है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट करता है। मतलब जब इनके पास करंट आएगा तो सबसे तेज करंट यहीं पर दौड़ेगा।
Hello everyone and welcome back to Raftaar with your Diksha Sharma ma'am. तो बेटा यहाँ पर हमने Chapter शुरू किया हुआ है body fluids and circulation, और हमने पिछली क्लास में बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें करी थी, करी थी ना? अरे दिल के बारे में बताया था, उसका स्ट्रक्चर बताया था। तो आज हम देखेंगे कि ये दिल काम कैसे करता है। जो इसका इंपॉर्टेंट काम है, हार्ट का क्या काम होता है? पंप करना। तो आज हम बेटा बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, तो बिल्कुल एकदम से दिमाग खोलकर आप इसको अच्छे से समझना, ठीक है? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं इस टॉपिक्स में से। तो आज फिर हम ऐसे क्या टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, एक Electrical Activity Heart की, Cardiac cycle, ECG और कुछ बीमारियां। ये बड़े तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक हम करने जा रहे हैं। तो पहला जो टॉपिक हम करेंगे बेटा, electrical activity of the heart. अब आप सोचोगे मैम यहाँ पर बिजली कैसे आ गई, बिजली तो कहीं और ही थी, थी ना बिजली। <laughs> ठीक है, तो ये बिजली कौन सी बिजली है बेटा? यस, हमारे अंदर भी एक करंट दौड़ता है, उसे हम क्या कहते हैं? नर्व इंपल्स, जो न्यूरॉन में दौड़ता है। और आपने शुरू से यही सोचा होगा कि न्यूरॉन के पास Electrical Activity होती है, बट बेटा हमारे कुछ मसल्स के पास भी Electrical Activity होती है। तो हम एक टर्म यूज करते हैं कि हमारी जो कार्डियक मसल्स होती हैं, कौन सी muscles? Cardiac muscles. Cardiac muscles, they are auto excitable, they are auto excitable. इसके लिए वर्ड हम ऑटो रिदमिक भी यूज कर देते हैं। क्या वर्ड यूज कर देते हैं? ऑटो रिदमिक, राइट। तो जब भी एक न्यूरॉन को दूसरे न्यूरॉन या मसल तक इंफॉर्मेशन लेकर जानी होती है तो वो एक इम्पल्स के थ्रू लेकर जाता है, ठीक है। जब भी मान लो जैसे हम कहते हैं ना कि बटन ऑन किया और पंखा चल गया तो ये करंट गया है, वैसे ही आपके न्यूरॉन से बेटा वो न्यूरॉन एक इलेक्ट्रिक करंट चलाएगा, जैसे यहाँ पर बिजली की तार से गया है और आपकी हैंड मूवमेंट होती है, ठीक है। ऐसी एक्टिविटी आपकी यही मसल शो कर रहे हैं। तो ये एक्टिविटी को हम कहते हैं कि वो एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर सकते हैं किसी भी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स से। वो एक क्या कर सकते हैं, आपकी जो पोटेंशियल होती है, जैसे हमारी हर मेम्ब्रेन होती है ना, जो जो आपकी सेल मेम्ब्रेन होती है, उसके अक्रॉस, सेल मेम्ब्रेन के अक्रॉस बेटा एक पोटेंशियल डिफरेंस होता है, ठीक है।
which is around minus seventy milli volt, ये होता है। अब ये चेंज हो जाता है जिससे कि इलेक्ट्रिक करंट बनता है और आगे रिस्पॉन्स जाता है। ये एक्टिविटी आपकी कार्डियक मसल भी कर सकती हैं, मतलब माइनस सेवेंटी से इसको प्लस थर्टी मिली वोल्ट तक लेकर आ सकती हैं कार्डियक मसल्स, जैसे न्यूरॉन लेकर आते हैं, अंदर पॉजिटिव हो गया और बाहर क्या हो जाता है, नेगेटिव। तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं एक्शन पोटेंशियल। तो ये जो प्लस थर्टी मिली वोल्ट हो गया है, मतलब ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो गया है, ठीक है। तो आपकी ये कार्डियक मसल ये ऑटो एक्साइटेबल है, इसका मतलब they can, they can also generate action potential. अब आपने सुना होगा ये जो फंक्शन है ये तो न्यूरॉन का होता है, तो फिर ये मसल कैसे? तो बेटा ये सिर्फ कार्डियक मसल का ही फीचर है, और कार्डियक मसल में भी सारे नहीं, कुछ पैचेस होते हैं मसल के, ठीक है। तो जब आप एम्ब्रियो थे, आप डेवलप हो रहे थे, उस टाइम पर कुछ पैचेस आपके कार्डियक मसल के हार्ट में स्पेशलाइज हो गए और वो न्यूरॉन की तरह काम करने लगे। तो याद रखना ये क्या है बेटा, ये पूरे कार्डियक मसल नहीं, रादर आपके कुछ पैचेस हैं, कुछ पैचेस हैं आपके कार्डियक मसल के जो डेवलपमेंट के टाइम पे, जब आप मदर के वॉर्म में थे उस टाइम पर इन्होंने एक काम सीख लिया। वो काम क्या था? एक्शन पोटेंशियल जनरेट करना। क्योंकि ये अपना एक्शन पोटेंशियल जनरेट करते हैं जैसे न्यूरॉन करते हैं, तो इनको हम ऑटो एक्साइटेबल और ऑटो रिदमिक कहते हैं। और इसी प्रॉपर्टी की वजह से, क्योंकि वो अपना एक्शन पोटेंशियल खुद जनरेट कर रहे हैं, तो हार्ट अपनी हार्ट बीट खुद बना सकता है। और ऐसा हार्ट जो अपनी हार्ट बीट खुद बना सकता है उसे हम क्या कहते हैं? Myogenic heart. लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था what is a myogenic heart. The heart beat, the heart beat is initiated by, is initiated by heart muscles, is initiated by heart muscles. जो कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे बेटा नॉन कॉर्डेट्स, उनमें, उनमें जो एक्शन पोटेंशियल होता है वो न्यूरॉन देता है और फिर हार्ट को पता चलता है कि उसको क्या करना है। एक्शन पोटेंशियल जनरेट करके वो न्यूरॉन हार्ट को बताता है तुम क्या करो, बीट करो। पर मायोजेनिक हार्ट में, मायोजेनिक हार्ट में बेटा क्या होता है, मायोजेनिक हार्ट में क्या होता है कि आपका जो, आपका जो हार्ट की मसल्स है वो ऑटोरिथमिक है, वो अपना एक्शन पोटेंशियल या कह लो करंट खुद जनरेट कर सकते हैं, तो इसीलिए वो खुद ही हार्ट बीट करता है। तभी हार्ट को जब बाहर रखो तो वो अपने आप बीट करने लगता है, रुकता नहीं है। तो ये था बेटा इसका इंट्रोडक्शन। अब देखते हैं वो कौन से पैचेस हैं जो एक्स्ट्रा डेवलप हो गए। तो वो पैचेस जो एक्स्ट्रा डेवलप हो गए डेवलपमेंट के टाइम पे, उनके लिए कुछ के लिए हम नोड वर्ड भी यूज करते हैं। क्या वर्ड यूज करते हैं? नोड। जैसे बेटा ये आपका राइट एट्रिया है, this is your right atria, This is your right atria, this is your left atria, right? This is your left ventricle and this is your right ventricle. Okay, जैसे हमने हार्ट के स्ट्रक्चर में किया था। तो होता क्या है बच्चे, यहाँ पर आपके राइट एट्रियम के अपर राइट कॉर्नर में, ये राइट एट्रियम है, इसके अपर राइट कॉर्नर में अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक कार्डियक मसल का पैच है जिसे हम एसए नोड कहते हैं, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, साइनो एट्रियल नोड। तो अगर कोई आपको पूछे कि साइनो एट्रियल नोड कहाँ है, तो आप बोलोगे upper right corner, upper right corner of which atrium, of right atrium. इसके पास सबसे ज्यादा पावर होती है, यही एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है और कितना करता है, 70 to 75 times per minute, and यही आपकी हार्ट बीट होती है। तो मतलब अगर उसने एक बार आपका एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया तो एक बार हार्ट की बीट बनेगी, अगली बार किया तो फिर हार्ट की बीट बनेगी। तो इसी एक्शन पोटेंशियल से मैंने क्या कहा, ये करंट की तरह है, यही हार्ट को क्या करता है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट करता है। So it generates action potential कितनी करता है बेटा, जैसे कि मैंने कहा 70 to 75 times per minute, 70 to 75 times per minute, which is equivalent to your, which is equal to your heartbeat. और यही आपकी हार्ट बीट होती है 70 to 75 times per minute, right? अब बेटा जब इसने एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर दिया तो अगले पैच के पास जाएगा, जो आप यहाँ पर और नीला सा पैच देख सकते हैं, जो एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में, किसके बीच में बेटा, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में। राइट एट्रियम के बिल्कुल यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो कॉर्नर में जहाँ वेंट्रिकल होती है, आपको अगला पैच दिखता है। इस पैच का नाम क्या है बेटा, इसका नाम है AV node. What is AV node? Atrioventricular node. क्योंकि ये एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में कनेक्शन क्रिएट करता है, क्योंकि ये एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में कनेक्शन क्रिएट करता है, तभी इसको बेटा हम क्या कहते हैं, एवी नोड कहते हैं। तो एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में। तो ऐसे नोड से इंफॉर्मेशन, ऐसे नोड से इंफॉर्मेशन बेटा कहाँ कहाँ जाती है, एक तो एवी नोड को जाती है, और दूसरा आपके दोनों एट्रिया को जाती है, इसको भी इसको भी, जिसकी वजह से ऐसे नोड के करंट की वजह से एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसके बाद ये इंफॉर्मेशन एवी नोड पे जाती है, ठीक है। क्योंकि ये इंफॉर्मेशन बना रहा है या कह लो करंट बना रहा है, तो हम ऐसे नोड को, हम ऐसे नोड को पेस मेकर कहते हैं, क्योंकि ये स्पीड बना रहा है। पेस मतलब स्पीड, तो इसीलिए इसको हम पेस मेकर कहते हैं। एवी नोड आगे इंफॉर्मेशन देगा बेटा इन बंडल्स को, जिसे हम कहते हैं bundle of His. Bundle of His हमें कहाँ मिलता है? ये मिलता है इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम वो दीवार थी बेटा जो दो वेंट्रिकल के बीच में थी। अगर आप यहाँ देख सकते हो बेटा, ये एक वेंट्रिकल है, दूसरा है, दोनों के बीच में दीवार है, है ना, ये वाली, इसी दीवार में आपका बंडल ऑफ हिज है। और उसके बाद ये बंडल ऑफ हिज दो में बट जाता है, तो इसे हम कहते हैं left and right branch of bundle of His. Left and right branch, left and right branch किसकी ब्रांच है बेटा? बंडल ऑफ हिज की, ऑफ बंडल ऑफ हिज। अब ये बंडल ऑफ हिज आप देख सकते हैं ऊपर जा रहा है, इधर जा रहा है ना, ये बंडल ऑफ हिज बेटा इधर जा रहा है, और इसे हम क्या कहते हैं? पुरकिंजे फाइबर्स। क्या कहते हैं? Purkinje fibres. Purkinje fibres, Purkinje fibres सबसे तेज इंपल्स कंडक्ट करते हैं, तो इन्हें हम कहते हैं फास्टेस्ट कंडक्टिंग। मतलब जब इनके पास करंट आएगा तो सबसे तेज करंट यहीं पर दौड़ेगा, और ये पूरे वेंट्रिकल को जाते हैं, ब्रांच्ड होते हैं। क्या होते हैं बेटा ये? ब्रांच्ड होते हैं। और ये किसको कॉन्ट्रैक्ट कराते हैं? वेंट्रिकल्स को। किसको कॉन्ट्रैक्ट कराएंगे? वेंट्रिकल्स को। तो इन पुरकिंजे फाइबर्स की वजह से आपका फिर पूरा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है। इसलिए पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, इसलिए बाद में वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, क्योंकि एट्रिया के ऊपर ही है जो ऐसे नोड प्रेजेंट है और ये इलेक्ट्रिक करंट बनाता है। उसके बाद फिर यहाँ पर वेंट्रिकल में इंपल्स पहुंचती है, इसलिए पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है। ये था बेटा आपके हार्ट की Electrical Activity. तो याद रखना यहाँ पर आपके पास कौन से स्पेशलाइज्ड क्या है बेटा, स्पेशलाइज्ड नोडल टिश्यूज प्रेजेंट है, स्पेशलाइज्ड नोडल टिश्यूज प्रेजेंट है, जो एक्चुअल में क्या होते हैं, मॉडिफाइड कार्डियक मसल्स। और ये क्या कर सकते हैं, and they are excitable and generate action potential.
ओके, चलो तो सबसे पहले आपके अपर राइट कॉर्नर में राइट एट्रियम में क्या प्रेजेंट है? एसए नोड। उसके नीचे राइट एट्रियम में वेंट्रिकल के पास क्या प्रेजेंट है? एवी नोड। क्या प्रेजेंट है? एवी नोड। ठीक है, जब एसए नोड बेटा इंपल्स बनाता है तो वो इंपल्स किसको देता है? एट्रिया को देता है, एवी नोड को देता है। ठीक है, AV node bundle of His को देता है, बंडल ऑफ हिस पुरकिंजे फाइबर्स को, जिससे पूरे वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। अब आपने ये तो सोच लिया कि इंपल्स यहाँ से यहाँ इसके थ्रू आया। अब इंपल्स यहाँ से भी तो आ सकता था, यहाँ वाल्व्स हैं, है ना, बट कभी भी वाल्व में से नहीं आता, क्योंकि वाल्व <clears throat> सॉरी क्योंकि वाल्व्स कनेक्टिव टिश्यू के बने हैं और ये सारी चीजें एक इंसुलेटर होती हैं, इससे इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं हो सकता। इसलिए कभी भी वाल्व से बेटा इलेक्ट्रिक करंट आगे नहीं जाता, क्योंकि वो एक इंसुलेटर होते हैं। ऑलराइट, तो ये था बेटा आपका electrical activity of the heart. आगे चलते हैं Cardiac cycle. अब आपको ये पता चल गया कि हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करने का एक स्टिमुलस आता है और वो हार्ट की मसल्स खुद ही देती हैं, वो हार्ट की मसल्स खुद ही देती हैं। ठीक है, तो इसलिए हम कहते हैं हमारा हार्ट क्या है? ऑटोरिथमिक। क्या है हमारा हार्ट? ऑटोरिथमिक। ऑटो मतलब सेल्फ, अपनी रिदम खुद बनाई जा, राइट। तो पर, पर बेटा अब हमें देखना है कि आपकी जो एक हार्ट बीट है, आपकी जो एक हार्ट बीट है उसमें एक बार एस ए एन ने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया, पर वो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करने के बाद वो हार्ट बीट के टाइम हार्ट के अंदर क्या क्या हुआ वो आपका Cardiac cycle बताता है। तो Cardiac cycle क्या बताता है? Cardiac cycle आपको क्या बताता है? ये <coughs> sorry, I am really sorry, I have a bad throat today. Okay, anyways, तो बेटा जो Cardiac cycle है वो आपको एक हार्ट बीट के सारे इवेंट्स बताता है, एक सारे साइकिल के फॉर्म में। ठीक है, तो आपका क्या लिखें बेटा, Cardiac cycle क्या करता है? ये क्या बताता है? All the events, all the events, all the events associated with single heart beat. एक हार्ट बीट में क्या हुआ उसकी कहानी बताता है Cardiac cycle. क्या बताता है? Cardiac cycle. आपको भी पता है बेटा, हार्ट बीट के टाइम पर दो इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं। जब भी हार्ट बीट करती है तो उसमें दो इंपॉर्टेंट चीज होती है। एक होती है बेटा सिस्टोल और एक होता है डायस्टोल। ठीक है, हार्ट बीट जब भी बनती है तो उसमें दो इंपॉर्टेंट इवेंट जरूर होते हैं। मैंने कहा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तभी ब्लड पंप करेगा, उसी टाइम पे आपकी एक हार्ट बीट बनती है। तो उस कॉन्ट्रैक्शन के लिए हम टर्म यूज करते हैं सिस्टोल। तो सिस्टोल वर्ड जब भी आप सुनोगे तो समझ लेना उसका मतलब है कॉन्ट्रैक्शन, और जब भी वर्ड डायस्टोल आ गया उसका मतलब है रिलैक्सेशन। तो हार्ट बीट में आपके दो इवेंट्स होते हैं, एक सिस्टोल एक डायस्टोल। ओके, अब ये कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है? क्योंकि हमें ब्लड पंप करना है। क्या करना है? ब्लड पंप करना है। क्यों contraction is a main event of heart beat या cardiac cycle? क्योंकि बेटा जब कॉन्ट्रैक्शन होगा, जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो हार्ट के अंदर प्रेशर बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? प्रेशर। तो जब हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन होगा उससे बेटा क्या होगा? There will be increase in pressure in heart. ठीक है, तो जब भी प्रेशर बढ़ेगा, जब भी प्रेशर बढ़ेगा तो आपका ब्लड फ्लो करेगा, क्योंकि हमें पता है ब्लड कैसे मूव करता है बेटा। Blood moves from high pressure to low pressure. Imagine करो ये आपका बेटा एट्रिया है दोनों, ये वेंट्रिकल है। ठीक है, अगर एट्रिया में ब्लड जो है अंदर उसमें प्रेशर ज्यादा बढ़ गया, हार्ट ने, एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो अंदर प्रेशर ज्यादा बढ़ा और यहाँ पर प्रेशर लो है, तो जो आपका खून होगा, रक्त होगा, ब्लड होगा, वो high pressure to low pressure move करेगा, तभी आपका ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल मूव करता है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट किया, एट्रिया क्या किया? कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट करने से इसके अंदर प्रेशर बढ़ा तो high pressure to low pressure blood from atria to ventricle गया। ठीक है, ये एक कॉमन सी चीज है, बेसिक चीज है, इसलिए मैंने पहले बता दी। Cardiac cycle एकदम आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए। Cardiac cycle सबसे आसान और सबसे इंटरेस्टिंग चीज है। तो बेटा ये था इंट्रोडक्शन आपके cardiac cycle का कि cardiac cycle में आप क्या देखते हो और क्या मेन चीजें होती हैं। सिस्टोल और डायस्टोल का खेल होता है इसमें। सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्सेशन। जब भी कॉन्ट्रैक्शन होगा प्रेशर बढ़ेगा, और जब प्रेशर बढ़ेगा तो ब्लड के अंदर भी प्रेशर बढ़ेगा, तो ब्लड हमेशा मूव करता है from high pressure to low pressure. आगे अब बेटा स्टोरी कैसे शुरू होती है। पहली स्टेज जो आपकी cardiac cycle की होती है उस पर्टिकुलर स्टेज में आपका एट्रिया, कौन? एट्रिया और आपका वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स कर रहे हैं। पहली स्टेज में आपका एट्रिया और आपका वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स कर रहे हैं। ऐसी स्टेज को बेटा हम क्या कहते हैं? ऐसी स्टेज को हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल। क्या कहते हैं? Joint diastole.
जॉइंट डायस्टोल में एट्रिया वेंट्रिकल दोनों क्या कर रहे हैं, एकदम रिलैक्स चिल कर रहे हैं। अगर रिलैक्स कर रहे हैं तो प्रेशर क्या होगा अंदर, कम होगा ना। अगर दोनों रिलैक्स करें तो प्रेशर तो कम होगा। और जब दोनों रिलैक्स करते हैं उस टाइम पर सेमिल्यूनर वाल्व जो ब्लड वेसल्स में खुलते हैं, ठीक है, सेमिल्यूनर वाल्व जो बेटा ब्लड वेसल्स में खुलते हैं, ये वाल्व बंद होते हैं। क्या होते हैं, बंद। तो मैंने इसे ऐसे बंद कर दिया, ओके। पर इस टाइम पर कौन से वाल्व खुले होते हैं, एवी वाल्व खुले होते हैं, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड ये खुले हैं। तो जॉइंट डायस्टोल पर एवी वाल्व खुले हुए हैं और अंदर की तरफ प्रेशर बेटा क्या है, अंदर की तरफ प्रेशर कम है, बहुत कम प्रेशर है, ठीक है, यहाँ पर भी कम है प्रेशर, ओके। और ये वाल्व भी खुले हुए हैं। तो जो ब्लड वेसल्स ये हैं, वेना कैवा और पल्मोनरी वेन, ये दोनों में प्रेशर ज्यादा होगा इस टाइम। तो जो ब्लड है, तो जो ब्लड है बेटा इस टाइम पर एकदम यहाँ पर प्रेशर हाई है, यहाँ प्रेशर हाई है, दोनों में ब्लड वेसल्स में लगा लो, इधर भी ब्लड वेसल है, इसमें भी प्रेशर हाई है। तो यहाँ पे इन ब्लड प्रेशर, क्योंकि इन ब्लड वेसल्स में हाई है, तो ब्लड इनसे सीधा नीचे गिरेगा वेंट्रिकल्स में, लाइक this. क्योंकि एवी वाल्व खुले हुए हैं तो एट्रिया में तो रुक नहीं पाएगा, तो ब्लड सारा वेंट्रिकल्स के अंदर जाएगा। तो हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल पर फर्स्ट रैपिड फिलिंग होती है। रैपिड मतलब फास्ट। किसकी फिलिंग हो रही है बेटा? पहली फिलिंग हो रही है first rapid filling of ventricles. Ventricles की पहली फिलिंग हो रही है, भर रहे हैं। यहां पर बेटा 70% फिलिंग हो जाती है वेंट्रिकल्स की, 70% फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स, ठीक है। 70% खून आपके वेंट्रिकल्स में आ जाता है, मतलब 70% वेंट्रिकल भर जाता है, ओके। अब इसके बाद बेटा क्या होगा, जैसे ही ब्लड ज्यादा आएगा तो आपके ऐसे नोड को स्टिमुलस मिलेगा और आपका ऐसे नोड क्या करेगा, आपको भी पता है वो क्या करता है। ऐसे नोड अपना एक्शन पोटेंशियल जनरेट करेगा, करंट जनरेट करेगा, राइट। जब वो अपना करंट जनरेट करेगा, ये ऐसे नोड है, इधर ही बनाया था, तो वो एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा और एवीएन को इंफॉर्मेशन भेजेगा। ऐसे होता था ना, जब भी एसए नोड अपना एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता था तो वो इंफॉर्मेशन एट्रिया को भी भेजता था, जिससे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है। और इसे हम बेटा क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं एट्रियल सिस्टोल। सो अब यहां पर बेटा क्या होगा? Atrial systole. Okay, alright, okay. तो ये बेटा क्या हुआ आपका एट्रियल सिस्टोल, क्योंकि यहां पर इसने क्या किया? एक्शन पोटेंशियल जनरेट। तो बेटा अगर हम पीछे जाएं थोड़ा, यहाँ पर, यहाँ पर हमने देखा कि ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है, करता है, क्योंकि यहाँ पर पोलैरिटी रिवर्स हो गई तो इस वाली स्टेज को हम डीपोलराइजेशन भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? डीपोलराइजेशन। ओके, तो अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं, अब वापस आते हैं कि यहाँ पर एट्रिया एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर रहा है, तो यहाँ पर मैं एक बात और भी तो बोल सकती हूँ कि एट्रियल डीपोलराइजेशन हो रहा है, बोल सकते हैं ना, यस और नो? क्योंकि वहां उसकी पोलैरिटी रिवर्स हो रही है, जो उसके अंदर करंट था, करंट बन रहा था। तो एट्रियल सिस्टोल बेटा क्यों हुआ, क्या होता है इसमें? एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, ये होता है due to atrial depolarisation, right. इसमें एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बचा कुचा ब्लड भी वेंट्रिकल्स में आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर बेटा सेकंड रैपिड फिलिंग होती है। कौन सी? सेकंड रैपिड फिलिंग होती है। और इस सेकंड रैपिड फिलिंग का कारण क्या है? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया। और इसमें अराउंड थर्टी परसेंट वेंट्रिकल की फिलिंग होती है। ओके, तो वेंट्रिकल आपके पूरे ऊपर तक भर चुके हैं, वेंट्रिकल आपके पूरे ऊपर तक भर चुके हैं। ओके, तो अब दोबारा बता रहे हैं एक बार। सबसे पहले जॉइंट डायस्टोल हुआ। जॉइंट डायस्टोल में बेटा टूटियां खुली हुई हैं एकदम से, पानी सीधा गिरकर कहाँ आ रहा है? वेंट्रिकल में, या कह लो ब्लड कहाँ आ रहा है? वेंट्रिकल में। उसके बाद एट्रिया ने अपना काम आ, काम करना शुरू किया, उसके ऊपर जो एसए नोड था उसने एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करवाया। एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट कराना इस मतलब एट्रियल सिस्टोल, जहां पर एट्रिया डीपोलराइज करता है, मतलब वो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है, उसमें करंट आता है। अब इसमें भी सेकंड रैपिड फिलिंग हो जाती है वेंट्रिकल की, पहली यहाँ हुई थी, दूसरी यहाँ, थर्टी परसेंट फिलिंग हो गई, हो गई। अब अब बेटा जो इंफॉर्मेशन है वो आपके वेंट्रिकल्स तक पहुंच चुकी है, करंट पहुंचेगा ना आपके एसए नोड से एवीएन, एवीएन से बंडल ऑफ his, फिर पुरकिंजे फाइबर और पूरा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो बेटा यहाँ पर वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन शुरू हो गई, जिसकी वजह से वेंट्रिकल क्या करेगा? सिस्टोल करेगा। तो जब भी किसी के आगे डीपोलराइजेशन लगता है वो सिस्टोल करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो यहां पर बेटा क्या होगा आपका?
वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा। क्या होगा? वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अभी तक बेटा आपके सेमिल्यूनर वाल्व बंद थे, अभी भी बंद ही है, वो अभी तक खुले नहीं है, यहाँ भी बंद थे सेमिल्यूनर वाल्व। ओके, ये क्या बनाए थे बेटा हमने? ये सेमिल्यूनर वाल्व। ये जॉइंट डायस्टोल पे मैंने क्या कहा था? बंद है। और एवी वाल्व यहाँ पर खुले हुए हैं, atrioventricular valve, bicuspid, tricuspid. Okay, अब जब वेंट्रिकल सिस्टोल होगा तो वेंट्रिकल पूरा कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उसमें प्रेशर बनेगा। क्या बनेगा? प्रेशर बनेगा, बनेगा ना। तो यहाँ पर ध्यान से सुनना बात मेरी, यहाँ पर बेटा वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन हुई जिससे वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ हुआ। जब भी वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा तो उससे क्या होगा बेटा? कॉन्ट्रैक्शन होगी तो प्रेशर बढ़ेगा। कहां पर बढ़ेगा? वेंट्रिकल में, जिसकी वजह से एवी वाल्व क्लोज होंगे। और जब एवी वाल्व क्लोज होते हैं लब प्रोड्यूस होती है। And what is lub? First heart sound. What is lub? First heart sound. ठीक है, तो यहां पर जैसे ही प्रेशर ज्यादा हुआ तो आपके एवी वाल्व भी बंद हो गए, और जब भी दरवाजा बंद होता है तो साउंड आती है। तो यहाँ पर एवी वाल्व क्यों बंद हुआ बेटा? क्योंकि वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर ज्यादा था। तो अगर कोई आपसे पूछे कि कहाँ पर आपके एवी वाल्व बंद होते हैं, आप बोलोगे वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अगर कोई आपको पूछे फर्स्ट हार्ट साउंड जो कि लब होती है, राइट, धक धक सुनते हो ना आप, सुनते हो ना, तो वो पहले वाली लब होती है, वो क्यों बनती है? क्योंकि यहाँ एवी वाल्व बंद होता है, और जब भी दरवाजा बंद होता है तो आवाज आती है। अब बेटा वेंट्रिकल चालू रहेगी, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन चालू रहेगी, बंद नहीं होगी। और ये जो कॉन्ट्रैक्शन चलती है ये एक अलग किस्म की कॉन्ट्रैक्शन होती है जिसमें, जिसको हम कहते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसो का मतलब होता है बेटा सेम, आइसो का मतलब होता है सेम, वॉल्यूमेट्रिक का मतलब है volume and metre. Same length की मसल फाइबर कॉन्ट्रैक्ट करेंगी और सेम वॉल्यूम ऑफ ब्लड रहेगा, वैसी कॉन्ट्रैक्शन होती है। एक फीचर है इस कॉन्ट्रैक्शन का, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपके वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन चालू है, मतलब चल रही है इस टाइम पर, और हो रही है कॉन्ट्रैक्शन और हो रही है, तो बेटा क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर एक ऐसा समय आएगा कि आपके वेंट्रिकल्स में प्रेशर इतना ज्यादा हो जाएगा एज कंपैरिजन टू दी आपका जो प्रेशर पल्मोनरी आर्टरी और अयोटा में है। समझ लो बात? ज-, यहाँ पर क्या होगा? इंक्रीज होगा प्रेशर वेंट्रिकल में किसके कंपैरिजन में? एज कंपेयर टू आयोटा और पल्मोनरी आर्टरी। ओके, तो आप समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं <laughs> समझ रहे हैं कि जब प्रेशर इनमें ज्यादा हो गया वेंट्रिकल में और इनमें कम हो गया तो ऑब्वियसली वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा? आपके ब्लड वेसल्स में, और इसे हम कहते हैं वेंट्रिकुलर इजेक्शन। वेंट्रिकुलर इजेक्शन क्या होता है बच्चे? कि वेंट्रिकल से ब्लड बाहर जा रहा है। इमेजिन करो ये आपका हार्ट है, है ना, हार्ट लाइक दिस। अब यहाँ पर हमने ब्लड वेसल्स बनाए थे, ये मान लो पल्मोनरी आर्टरी है, क्या है? पल्मोनरी आर्टरी। ये मान लो क्या है? अयोटा है, अयोटा है। तो अग, अब अगर बहुत ज्यादा ब्लड का प्रेशर यहाँ बन गया वेंट्रिकल में तो ब्लड इनमें जाएगा। ब्लड कहाँ जाएगा बेटा? इनमें जाएगा, ठीक है, ये लो इधर इन आर्टरीज में जाएगा। ओके, इसे हम कहते हैं वेंट्रिकुलर इजेक्शन। और एक साइड से 70 ml ब्लड जाता है, तो एक साइड से 70 ml ब्लड बाहर जाता है और इसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। क्या कहते हैं? Stroke volume. What is the stroke volume? The volume of blood ejected by your one ventricle in one cardiac cycle और ड्यूरिंग वन हार्ट बीट। मतलब एक cardiac cycle या एक हार्ट बीट में आपके एक वेंट्रिकल से कितना ब्लड बाहर गया है उसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। एंड यूजुअली हम लेफ्ट साइड को यहाँ पर ज्यादा इंक्लूड करते हैं क्योंकि वहीं से आपके बाहर जाता है टिश्यूज की तरफ और वही ज्यादा पावरफुल होती है लेफ्ट वेंट्रिकल राइट के कंपैरिजन में, ठीक है। तो स्ट्रोक वॉल्यूम बेटा क्या हुआ? वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो आपके एक साइड से बाहर जा रहा है या एक वेंट्रिकल से बाहर जा रहा है उसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। अब बेटा बहुत हो गया, बहुत कॉन्ट्रैक्ट कर लिया ये, अब कभी तो इंपल्स बंद होगी, होगी या नहीं? अब बेटा इंपल्स बंद हो गई, वेंट्रिकल्स में इंपल्स बंद हो गई। तो जब इंपल्स बंद हो जाती है या कह लो जी जब हम बटन को स्विच ऑफ कर देते हैं तो उस स्टेज को हम रिपोलराइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं उस स्टेज को? रिपोलराइजेशन। दोबारा से देखते हैं। अब बेटा हमने कहा था कि यहाँ पर जब ये माइनस सेवेंटी प्लस थर्टी जाता है तो एक्शन पोटेंशियल या करंट जनरेट होता है, ऐसे स्टेज को हम डीपोलराइजेशन कहते हैं। अब जब वो यहाँ से यहाँ वापस आता है माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पे, जब वो या कह लो इधर से दोबारा इसकी पोलैरिटी रिवर्स होगी, होगी ना ऐसे, जब उसको करंट बंद हो जाएगा तो इस स्टेज को हम कहते हैं रिपोलराइजेशन।
क्या कहते हैं? रिपोलराइजेशन। या लगा लो बटन ऑन किया करंट बना डीपोलराइजेशन, बटन बंद कर दिया करंट बंद हो गया, दैट इज रिपोलराइजेशन। डीपोलराइजेशन से हमेशा जैसे कि सिस्टोल होता था, रिपोलराइजेशन से क्या होगा बेटा? डायस्टोल होगा। क्या होगा? डायस्टोल होगा। अब वापस इधर, अब बेटा क्या हुआ, वेंट्रिकल ने बहुत सिस्टोल कर लिया, उसको बहुत करंट मिल गया। अब वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन पे आएंगे, जिससे वेंट्रिकल रिलैक्स करेंगे, जिसे हम कहते हैं वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो चलो अब हार्ट बनाते हैं दोबारा। जब ये एक बेटा रिलैक्स करेंगे, क्या करेंगे? रिलैक्स करेंगे वेंट्रिकल्स, तो उस टाइम पर बेटा सेमिल्यूनर वाल्व, सेमिल्यूनर वाल्व दोबारा बंद हो जाएंगे। एवी तो बंद ही है इस पोजीशन पे, एवी तो बंद इसने कर दिए थे वेंट्रिकुलर सिस्टोल ने। अब सेमिल्यूनर वाल्व यहां पे खुल गए थे। कहां पर खुल गए थे बेटा? यहां पर। क्यों खुल गए थे? क्योंकि यहां पर प्रेशर बहुत ज्यादा था। क्या बहुत ज्यादा था? प्रेशर बहुत ज्यादा। ध्यान से सुनना बेटा मेरी बात। यहां पर सेमिल्यूनर बंद है, एवी खुला है। जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ तो एवी भी बंद हो गया, तो सारे बंद हो गए। एवी बंद हुआ तो दरवाजे की आवाज आई तो लब आया। पर जब यहाँ पे प्रेशर ज्यादा जनरेट होता है तो यहाँ पर बेटा कौन से वाल्व खुलते हैं? सेमिल्यूनर वाल्व। वाल्व खुलेगा तभी तो ब्लड बाहर जाएगा ना, जाएगा ना। तो जब ब्लड बाहर चला गया मतलब वाल्व खुला हुआ था। अब जब वो दोबारा रिलैक्स करेगा, यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा? वेंट्रिकल डायस्टोल हो रहा है, वो रिलैक्स कर रहा है। तो जब वो रिलैक्स करेगा बेटा तो वो अपना क्या बंद कर देगा? सेमिल्यूनर वाल्व बंद कर देगा, जिसके वजह से जब भी दरवाजा बंद होता है तो आवाज आती है which is second heart sound, which is second heart sound, जिसे हम कहते हैं डब। क्या कहते हैं बेटा? डब। तो पहली कब आई एट्रियल, पहली आपकी हार्ट साउंड कब आई? वेंट्रिकुलर सिस्टोल में। सेकंड हार्ट साउंड कब आई? वेंट्रिकुलर डायस्टोल में। तो एट्रिया का कुछ लेना देना नहीं है, तो वेंट्रिकल ही याद रखना। तो दोनों हार्ट साउंड वेंट्रिकल की वजह से आती है। अब पहला वेंट्रिकल की जब सिस्टोल हुई तो फर्स्ट हार्ट साउंड आई। कौन सा दरवाजा बंद हुआ था? AV valve. Second heart sound बेटा कब आई? जब कौन बंद हुआ था? सेमिल्यूनर वाल्व बंद। और क्या हो रहा था? वेंट्रिकुलर डायस्टोल, मतलब वेंट्रिकल रिलैक्स करी थी। अब जैसे कॉन्ट्रैक्शन हुई है वैसे ही रिलैक्सेशन और टाइम के लिए होगी आइसोवॉल्यूमेट्रिक, एंड अल्टीमेटली दोनों रिलैक्स करेंगे, जिसे हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल। ठीक है, जब यहाँ पर एट्रिया सिस्टोल कर रहा है, जब उसने अपना काम खत्म कर दिया, उसके बाद इस सब टाइम के लिए, इतने टाइम के लिए एट्रिया रिलैक्स कर रहा है।
जब ये इतने टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो ये सारे टाइम में वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहे हैं, ठीक है। तो जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उस टाइम पे वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तब एट्रिया रिलैक्स कर रहा है। पर ऐसा टाइम जिसमें दोनों रिलैक्स कर रहे हैं वो होता है जॉइंट डायस्टोल। वो क्या होता है बेटा? जॉइंट डायस्टोल, ठीक है। तो कहानी एक बार दोबारा बताते हैं हम आपको। जॉइंट डायस्टोल आया बेटा, क्या आया? जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल में खिड़कियां सारी खुली हैं, ये खिड़कियां हैं, एवी वाल्व सेमिल्यूनर बंद है, तो प्रेशर इतना कम था और बाहर ज्यादा था, तो सारा high pressure to low pressure blood इसमें आया और सत्तर परसेंट वेंट्रिकल भर गए। फिर एस ए एन ने अपना कमाल दिखाया। ये कौन है बेटा? S A N. S A N ने कहा चलो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करते हैं, डीपोलराइजेशन करते हैं, जिससे एट्रिया ने सिस्टोल दिखाया, कॉन्ट्रैक्शन दिखाई और इसमें बाकी भी एट्रिया निचुड़ गई, सारा ब्लड वेंट्रिकल में आ गया, थर्टी परसेंट फिलिंग हुई। अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल आया। वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या हुआ, क्योंकि एस ए एन ने इंफॉर्मेशन एवीएन को दे दी थी, तो एवीएन सारा इंपल्स अपने वेंट्रिकल में ले आई, तो वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन हुआ, जिससे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुआ। जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है बेटा तो उस टाइम पर प्रेशर इतना बढ़ जाता है कि एवी वाल्व बंद हो जाते हैं। क्या बंद हो जाते हैं बेटा? एवी क्लोजेस, ठीक है, एवी वाल्व क्लोज। सेमिल्यूनर तो पहले क्लोज है। अब उससे दरवाजा बंद हुआ तो पहली हार्ट साउंड आई जिसे हम कहते हैं लब। लब थोड़ी लाउडर होती है डब के कंपैरिजन में, ठीक है, जो लब होती है वो लाउडर होती है, ऊंची होती है, ठीक है। फिर वो कॉन्ट्रैक्शन करता जा रहा है वेंट्रिकल, और कॉन्ट्रैक्शन का फीचर क्या है? सेम वॉल्यूम सेम लेंथ, ठीक है, सेम वॉल्यूम सेम लेंथ की। अब इससे इतना प्रेशर बढ़ गया, इतना वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ गया एओर्टा पल्मोनरी आर्टरी के कंपैरिजन में कि सेमिल्यूनर वाल्व खुल गए। क्या खुल गए? सेमिल्यूनर वाल्व खुल गए। अब उस वो खुले तो जो ब्लड था वेंट्रिकल में वो बाहर चला गया, कहाँ? आपके ब्लड वेसल में। एक वेंट्रिकल से सत्तर एम एल ब्लड बाहर जाता है, जिसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। अब रिलैक्सेशन आई। जब भी रिलैक्सेशन होती है तो सेमिल्यूनर वाल्व बंद होते हैं, तो सेकंड हार्ट साउंड आती है जिसे डब कहते हैं। उसके बाद इन्होंने फिर रिलैक्स किया, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, वैसे ही जैसे कॉन्ट्रैक्ट किया था वैसे रिलैक्स करेंगी मसल, और फिर इस टाइम पर दोनों रिलैक्स करें जिसे हम जॉइंट डायस्टोल कहते हैं, ठीक है। तो ये बेटा था कैसे वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। अब हम देखेंगे टाइम कितना लगता है, <coughs> सॉरी टाइम कितना लगता है एक Cardiac cycle को। एक Cardiac cycle को 0.8 सेकेंड लगते हैं। कितने सेकेंड लगते हैं बेटा? 0.8 सेकेंड। ठीक है, चलो एक पाई चार्ट सा बनाते हैं, एक पाई चार्ट बनाते हैं। अब बेटा यहाँ पर अगर मैं बोलूं ये टोटल 0.8 सेकेंड का है, कितने? 0.8, क्योंकि मैंने कहा एक Cardiac cycle 0.8 सेकेंड लेता है। इसमें जो जॉइंट डायस्टोल है, क्या है बेटा? जॉइंट डायस्टोल, जिसमें दोनों एट्रिया और वेंट्रिकल क्या कर रहे हैं बेटा? रिलैक्स कर रहे हैं। तो जो जॉइंट डायस्टोल है बेटा, जो आपका जॉइंट डायस्टोल है वो है 0.4 सेकेंड का। ठीक है, अब 0.8 में से 0.4 तो जॉइंट डायस्टोल ने ले लिए, अब कितने बचे? 0.4 और, जिसमें से 0.1 सेकेंड का होता है एट्रियल सिस्टोल और 0.3 सेकेंड का होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल। <clears throat> ठीक है, जैसे कि मैंने आपको कहा यहां पर वेंट्रिकल सिस्टोल कर रहा है तो बाकी टाइम वेंट्रिकल क्या कर रहा होगा? Diastole, relax, ventricular diastole, right. तो अगर 0.3 सेकंड के लिए वेंट्रिकल सिस्टोल कर रहा है तो 0.5 सेकंड के लिए वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है, डायस्टोल कर रहा है, कर रहा है नहीं? ठीक है, अगर मैं बोलूं 0.1 सेकंड के लिए एट्रिया सिस्टोल कर रहा है तो एट्रियल डायस्टोल कितने का हुआ? बाकी टाइम तो एट्रिया क्या कर रहा है? रिलैक्स ही कर रहा है, that is 0.7 second. But इन दोनों के जॉइंट्स, जो इन दोनों के डायस्टोल में एक ऐसा टाइम आता है जिसमें दोनों ही रिलैक्स कर रहे हैं, वो है आपका जॉइंट डायस्टोल। तो जॉइंट डायस्टोल में बेटा क्या होता है, ये जरूर कहीं कोने में लिख लेना। Joint diastole, both atria and ventricles are relaxing. Okay, अब मैंने कहा कि जब भी वेंट्रिकुलर सिस्टोल होती है तो पहली हार्ट साउंड होती है, होती है। तो मान लो यहाँ वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू हुई, आपके एवी वाल्व क्लोज हुए, तो यहाँ पर आपकी पहली हार्ट साउंड आई विच इज एस वन। तो एस वन क्या है बेटा? First heart sound, first heart sound. First heart sound का नाम था लब, और ये क्यों हुई थी? एवी वाल्व इसमें क्या हुआ था बेटा? बंद हुआ था, एवी वाल्व क्लोजेस। ओके, फिर यहाँ पे बेटा वेंट्रिकल अपना डायस्टोल शुरू कर देगा, तो यहाँ पर कौन सी हार्ट साउंड हुई? S two, second heart sound, okay, जिसका नाम था डब। और ये क्यों हुई? सेमी ल्यूनर वाल्व के क्लोज होने से।
ठीक है। अब अगर कोई पूछे what is the time duration, what is the time duration between first heart sound and second heart sound, पहली हार्ट साउंड और फर्स्ट हार्ट साउंड के बीच में कितना टाइम है, आप बोलोगे 0.3 सेकेंड। ठीक है। या सिंपली पूछ लिया उन्होंने यहाँ पर कि आपका एवी वाल्व के क्लोज होने में और सेमिल्यूनर वाल्व के क्लोज होने में कितना टाइम लगता है, आप बोलोगे 0.3 सेकेंड। अगर उसने पूछ लिया यहाँ पर सेमिल्यूनर वाल्व के क्लोज होने में और एवी वाल्व के क्लोज होने में कितना टाइम लगता है, तो आप बोलोगे यहाँ पर 0.5 सेकेंड। सेमिल्यूनर वाल्व और एवी वाल्व के बीच में पूछा है तो आप वापस नहीं जाओगे, आप ऐसे ही जाओ। ठीक है। तो ये टाइम ड्यूरेशन से क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आता है, इसको अच्छे से समझ लेना, याद कर लेना बेटा। ठीक है, ओके। ये था बेटा इसका टाइम ड्यूरेशन। अब अब हमने कहा एक स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करी थी, किसकी बात करी थी? स्ट्रोक वॉल्यूम की। स्ट्रोक वॉल्यूम कितनी थी? 70 ml। क्या थी stroke volume? The volume of blood ejected out by each ventricle in a cardiac cycle. So इसकी डेफिनेशन लिखते हैं, volume of blood ejected out by each ventricle during a cardiac cycle, during a cardiac cycle. ठीक है। अगर मैं बोलूं बेटा, अगर मैं बोलूं कि वेंट्रिकल में मैक्सिमम ब्लड आता है 130 ml, कितना आता है? मैक्सिमम आता है 130 ml। मतलब जब <clears throat> आपकी एट्रिया सिस्टोल होने के बाद रिलैक्स कर गई, जब एट्रिया रिलैक्स कर गई, एट्रिया का डायस्टोल आ गया, उस टाइम पर वेंट्रिकल कितना भरा हुआ है उसे हम कहते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। क्या कहते हैं? ईडीवी। ईडीवी क्या है बेटा? क्या है ईडीवी? इधर देखो, जब एट्रिया सिस्टोल कर गई तो उसने सारा ब्लड वेंट्रिकल को दे दिया, मतलब अब एट्रिया का डायस्टोल शुरू हो गया। तो जब एट्रिया ने डायस्टोल शुरू कर दिया, एट्रिया ने क्या शुरू कर दिया? डायस्टोल। उसके बाद बेटा वेंट्रिकल में टोटल कितना ब्लड है उसे हम कहते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कितनी है बेटा? ईडीवी, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम।
एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बेटा होती है अराउंड 130 ml। कितनी होती है? 130 ml। तो इट इज अराउंड 130 ml। अब कितनी निकल गई स्ट्रोक वॉल्यूम में, मतलब जब इजेक्शन हुआ वेंट्रिकुलर तब कितने निकल गया? 70 ml निकल गया। तो जितना बचा that is end systolic volume. तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम कितना हुआ? 130 minus 70, it is around 60 ml। ठीक है, तो ये कितना है? मैक्सिमम ब्लड इन वेंट्रिकल। तो 70 ml, अ, बेटा निकल गया, तो 60 ml क्या है? लेफ्ट इन वेंट्रिकल, कितना वेंट्रिकल में रह गया। ओके, अब दूसरी बात, हम एक टर्म यूज करते हैं कार्डियक आउटपुट। प्लीज इस पर स्टार लगा लेना, इसमें से क्वेश्चन आता है। कार्डियक आउटपुट क्या होता है? अगर मैं कह रही हूं, अगर मैं कह रही हूं कि हमारे, हमारे एक cardiac cycle में एक बार 70 ml ब्लड बाहर जाता है और एक cardiac cycle is one heart beat, तो बताओ एक मिनट में कितना ब्लड पंप कर देता है हार्ट? ब्लड का बाहर जाना मतलब ब्लड पंप करना, ठीक है। हमने कहा volume of blood ejected by each ventricle, ये भी तो कह सकते हैं volume of blood pumped by each ventricle, एक ही बात है। तो ये एक बीट में 70 ml अगर ब्लड पंप हो रहा है तो बताओ एक मिनट में कितना हो रहा है, वही आपका कार्डियक आउटपुट होता है। So what is cardiac output? Total volume of blood, total volume of blood pumped by each ventricle, each ventricle in 1 minute, in 1 minute. ठीक है, इसका बेटा फॉर्मूला क्या होता है? Stroke volume into number of heart beats per minute. अगर मैं बोल रही हूं एक मिनट में वो 70 ml, या कह लो एक मिनट कह रही हूँ सॉरी, एक बीट में या एक cardiac cycle में वो 70 ml लेके जा रहा है, तो एक मिनट में कितनी बीट्स होती हैं? अराउंड 70 टू 75 ml। कितनी होती है बेटा एक बीट में? 70 टू 75 ml होती है ना, सॉरी ml बोल रही हूँ, देख लो, एक बीट में 70 टू 75 बीट्स होती है ना पर मिनट। ओके, तो बेटा अगर मैं इसकी अपर वैल्यू से मल्टीप्लाई करती हूँ 75 से, तो अगर मैं 70 छोड़ देती हूँ, अपर वैल्यू से करती हूँ, तो मेरे पास अराउंड 5 टू 5 ml पर मिनट ब्लड आएगा, which is equal to around 5 litre per minute. ठीक है, तो 5 लीटर पर मिनट हमारी कार्डियक आउटपुट होती है। ओके, क्या ये बात आई थिंक सबको समझ आ गई होगी, अगर नहीं आई तो कार्डियक आउटपुट का एक फॉर्मूला होता है stroke volume into number of heart beats per minute. इसका सीधा न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आ जाता है, आज वो हम प्रैक्टिस भी करेंगे। ओके बेटा, ये है आपकी कार्डियक आउटपुट। ऑलराइट, अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट करेंगे कंट्रोल ऑफ हार्ट बीट। अब मैंने कहा कि हार्ट बीट अपनी एक्शन पोटेंशियल, अपना करंट खुद जनरेट करता है, खुद करता है, सही बात है। पर यार अगर वो खुद करता है तो वो फिर हमारी बॉडी उसे कंट्रोल भी तो करनी चाहिए ना, करनी चाहिए। या कह लो कि अगर वो खुद कर रहा है तो कोई गड़बड़ भी तो हो सकती है, हो सकती है। या कभी-कभी हमें हार्ट से ज़्यादा काम करवाना हो फिर, तो फिर हम क्या करें, हार्ट को कंट्रोल करें ना किसी तरह से। तो हार्ट बीट इनिशिएशन नॉर्मली तो हार्ट खुद ही एक्शन पोटेंशियल देकर, करंट देकर करता रहता है, पर अगर हार्ट बीट बढ़ानी हो या कम करनी हो तो हमारा नर्वस सिस्टम इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। तो दो चीजें बेटा, इसको ध्यान से दिमाग में अपने डाल लो। Heart beat is initiated by या heart beat generated by cardiac muscles itself, but increase or decrease of the heartbeat is under the control of neural system and some hormones। ठीक है, तो जो हार्ट बीट का कंट्रोल है बेटा ये दो तरीके का है। कितने तरीके का है? दो तरीके का है। एक बाय योर नर्वस सिस्टम जिसे हम न्यूरल कंट्रोल कहते हैं, और एक by hormone, so hormonal control. पहले हम देखेंगे न्यूरल कंट्रोल। कौन सा कंट्रोल? न्यूरल। अब न्यूरल की बात हुई है तो ब्रेन तो पीछे हटेगा नहीं, नहीं हटेगा ना, राइट। अगर मैं बोलूं बेटा ये आपका ब्रेन है, ये ब्रेन में एक पोर्शन होता है आपका मेड्यूला। कौन सा होता है बेटा? मेड्यूला। ठीक है, अगर मैं बात करूं ये आपका ब्रेन है, ब्रेन में एक पोर्शन है आपका मेड्यूला। कौन सा पोर्शन है बेटा? मेड्यूला, ये रहा। ठीक है, दिस इज मेड्यूला। ओके, ये जो आपका बेटा मेड्यूला है, मेड्यूला को हम कहते हैं कि इसके पास कार्डियोवैस्कुलर सेंटर है। कौन सा सेंटर है? कार्डियोवैस्कुलर। यूजुअली सारे controlling centre, vomiting centre, hiccuping centre, ये सारे सेंटर, ब्रीदिंग सेंटर जैसे हमने किया था वहां पर रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, ये सब मेड्यूला में होते हैं। ठीक है, तो मेड्यूला आपका हार्ट बीट कंट्रोल करता है। कैसे करता है, लेट्स सी। मेड्यूला में दो तरह के रीजन होते हैं, एक कार्डियक एक्सेलरेटरी रीजन, एक कार्डियक डी एक्सेलरेटरी रीजन। ठीक है, मेड्यूला में दो रीजन है, इसका नाम क्या है बेटा? कार्डियक एक्सेलरेटरी, और इसका नाम क्या है? कार्डियक डी एक्सेलरेटरी। अब इससे आपको समझ आ ही गया होगा, फिजिक्स में यूज करते हो ना, एक्सेलरेशन मतलब स्पीड, मतलब यहाँ पर स्पीड बढ़ेगी, डी एक्सेलरेशन यहाँ पर स्पीड कम होगी। तो जो कार्डियक एक्सेलरेटरी रीजन है बेटा, ये कनेक्टेड होता है कुछ न्यूरॉन्स से। किससे कनेक्टेड होता है बेटा ये? कुछ न्यूरॉन से। जो कार्डियक एक्सेलरेटरी रीजन है कुछ न्यूरॉन से, नर्व से कनेक्टेड होता है। और ये जो नर्व्स होती हैं ये यहाँ से निकलकर आपके ऐसे नोड पर आती हैं। आ गई ऐसे नोड पे।
ये जो नर्व्स होती हैं ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की होती हैं। किसकी? Sympathetic nervous system. तो यहाँ पर बेटा मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, हमारे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, हमारे, हमारा बॉडी में क्या नर्वस सिस्टम होता है? एक central nervous system, brain and spinal cord, एक पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसमें सारी नर्व्स आती हैं जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से निकलती हैं। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में एक सिस्टम आता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम या एएनएस। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के दो पार्ट होते हैं। तो न्यूरल में आपका कौन सा नर्वस सिस्टम काम कर रहा है बेटा? Autonomic nervous system. Autonomic nervous system के दो पार्ट होते हैं, एक सिंपैथेटिक और एक पैरासिम्पैथेटिक। ये दोनों हमेशा एक दूसरे के ऑपोजिट काम करते हैं, हमेशा। तो मतलब जब एक्सेलरेटरी सेंटर से सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन्स आए, किसके आए? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन्स आए, तो यहाँ न्यूरॉन लिख देते हैं हम। तो ये सिंपैथेटिक न्यूरॉन ने यहां पर, यहां पर क्या करवाया? डीपोलराइजेशन कराया। और आपको भी पता है जब भी डीपोलराइजेशन होती है तो कॉन्ट्रैक्शन होती है। तो ये न्यूरॉन क्या करेंगे बेटा? ये ऐसे नोड के पास जाएंगे, ऐसे नोड को बोलेंगे डीपोलराइजेशन करो। और जब भी डीपोलराइजेशन होती है तो क्या होता है? जब भी डीपोलराइजेशन होती है तो बेटा क्या होता है? तब आपका, ओके, जब भी डीपोलराइजेशन होती है तो सिस्टोल होता है, और सिस्टोल होता है तो हार्ट बीट बढ़ती है या हार्ट बीट्स पर मिनट बढ़ती है, जिसे हार्ट रेट कहते हैं। Heart rate is heart beats per minute. तो हार्ट रेट बढ़ता है जिससे आपका कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा। बढ़ेगा ना? कार्डियक आउटपुट क्या था बेटा? Stroke volume into number of beats per minute. तो अगर number of beats per minute बढ़ेंगे तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा। जब बेटा, जब डी एक्सेलरेटरी रीजन, ये अब कैसे काम करेगा? ये भी न्यूरॉन्स निकालेगा। तो ये वेगस नर्व से, vagus nerve tenth cranial nerve होती है, उससे इंफॉर्मेशन ऐसे नोड की तरफ लेकर जाता है। कहाँ? ऐसे नोड की तरफ। तो ये कौन सी नर्व है बेटा? Vagus nerve. Vagus nerve is your tenth cranial nerve. Brain में से जो नर्व्स निकलती है उसे क्रेनियल नर्व्स कहते हैं, और ये टोटल बारह पेयर्स होती हैं। तो ये टेंथ वाली है सबसे लंबी। तो जब भी बेटा कार्डियक डीएक्सेलरेटरी रीजन काम करेगा तो ये क्या करेगा? ये वेगस नर्व से इंफॉर्मेशन, ये क्या करेगा? वेगस नर्व से इंफॉर्मेशन कहाँ लेकर जाएगा?
ऐसे नोड, और ऐसे नोड को बोलेगा डायस्टोल कराना है तो डीपोलराइजेशन होगी या रिपोलराइजेशन? रिपोलराइजेशन। तो यहाँ करवाएगा रिपोलराइजेशन, जिससे होगा डायस्टोल और हार्ट रेट कम होगा। ठीक है, तो यहाँ पर बेटा जो आपका नर्वस सिस्टम यहाँ पर काम कर रहा है कार्डियक डीएक्सेलरेटरी रीजन में, कौन सा नर्वस सिस्टम काम कर रहा है? पैरासिम्पैथेटिक। ओके, तो अगर कोई आपको पूछे, बच्चों ने तो यही नाम रख दिया इस क्लास का नाम है, अगर कोई आपको पूछे, कमेंट्स में किसी ने लिखा हुआ था, and that's really funny and good at the same time. चलो तो बेटा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जब भी काम करेगा वो आपकी हार्ट बीट को कम करेगा, और जब भी सिंपैथेटिक काम करेगा तो वो हार्ट बीट को बढ़ाएगा। कैसे? क्योंकि सिंपैथेटिक न्यूरॉन्स एक्सेलरेटरी रीजन से होते हैं, किसके? कार्डियोवैस्कुलर सेंटर के जो मेड्यूला में है, और वो डीपोलराइजेशन कराते हैं जिससे सिस्टोल होता है, हार्ट रेट बढ़ती है। जब भी हार्ट बीट को कम करना होता है तो कार्डियक डी एक्सेलरेटरी रीजन काम करता है और वेगस नर्व से ऐसे नोड के पास जाता है, और ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का पार्ट होता है, रिपोलराइजेशन करवाता है जिससे डायस्टोल होता है, हार्ट रेट कम होता है। चलो तो ए तो हो गया न्यूरल कंट्रोल। अब दूसरा कंट्रोल आपकी मैडम ने बताया था हार्मोनल होगा। कौन सा होगा? हार्मोनल। चलो हार्मोनल में बेटा कौन से हार्मोन काम करेंगे? एड्रीनल मेड्यूला के। ठीक है, एक एड्रीनल ग्लैंड होती है, उसके दो पार्ट होते हैं। ये लो, एक एड्रीनल ग्लैंड होती है, उसके दो पार्ट होते हैं, एक कॉर्टेक्स एक मेड्यूला। जो मेड्यूला होता है बेटा वो हार्मोन सिक्रीट करता है एड्रेनलिन हार्मोन। कौन सी ग्लैंड? Adrenal medulla. ये ग्लैंड कहाँ होती है? एड्रीनल ग्लैंड कहाँ होती है बेटा? किडनी के ऊपर। तो मान लो ये आपकी किडनी है, ठीक है, किडनी के ऊपर ऐसे सिर पर ये ग्लैंड पड़ी होती है, इसका नाम है एड्रीनल ग्लैंड। एड्रीनल ग्लैंड के दो पार्ट होते हैं, एक कॉर्टेक्स एक मेड्यूला। कॉर्टेक्स सिक्रीट करते हैं कॉर्टिकॉइड्स, जो हम केमिकल कंट्रोल में पढ़ेंगे, so don't worry about that. और एक पार्ट जो मेड्यूला है वो सिक्रीट करता है कौन सा हार्मोन? एड्रेनलिन। एड्रेनलिन को आप एपिनेफ्रिन भी बोलते हैं। और दूसरा हार्मोन का नाम है बेटा नॉर एड्रेनलिन, जिसको नॉर एपिनेफ्रिन कहते हैं।
अब बहुत से बच्चों के मन में एक सवाल हमेशा रहता है, या कह लो कंफ्यूजन हमेशा रहती है, उनको लगता है इसका मतलब नॉर है तो ये ऑपोजिट ही काम कर रहा होगा एड्रेनलिन से, बट दोनों का इफेक्ट सेम होता है। दोनों ही हार्मोन ऐसे नोड पर जाकर डीपोलराइजेशन करवाते हैं। तो ये अपने दिमाग से लगा दो कि ये ऑपोजिट काम करते हैं, ये हमेशा सेम काम करते हैं। ये सिंपथेटिक रिस्पॉन्स चलाते हैं और सिंपथेटिक नर्वस सिस्टम बेटा क्या करता है, वो डीपोलराइजेशन करवाता है जिससे सिस्टोल होती है और क्या बढ़ता है बेटा, हार्ट रेट बढ़ता है। और जब भी हार्ट रेट बढ़ता है तो कार्डियक आउटपुट बढ़ती है। I hope that's pretty clear to every बच्चा है, राइट? तो ये बात पक्का याद रखना, कौन सा हार्मोन भी हार्ट बीट बढ़ा सकता है? एड्रेनलिन। एड्रेनलिन रश होता है ना जब आप मेले वेले में जाते हो, गए हो कभी मेलों में, गए हो या नहीं? फेयर पे गए होगे, किसी मेले को फेयर कहते हैं, या फिर वैसे ही किसी फन जोन वाले वो होते हैं ना जो बड़े बड़े जहाँ पे झूले वगैरह लगे होते हैं, वहाँ गए हो, तो वहाँ पर जब आप कोई ज़्यादा बड़े वाला लेते हो, जैसे मैरी गो राउंड है ना, जैसे गोला सा होता है जो पता नहीं आपके लैंग्वेज में क्या कहते हैं, तो वो जब लेते हो बेटा तो उसमें क्या होता है, उसमें आपकी हार्ट बीट ऐसे धक करती है ना, करती है, तो तब आपका एड्रेनलिन रश हो रहा होता है। या जब शिप लेते हो एड्रेनलिन रश हो रहा होता है, वो रश जो होता है वो हार्ट बीट बढ़ाता है, राइट? तो मतलब एड्रेनलिन हार्मोन तब होता है, सो एड्रेनलिन भी आपकी हार्ट रेट बढ़ा सकता है, ठीक है। तो फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स में भी यही आता है एड्रेनलिन। तो gland, adrenal medulla, hormone, adrenaline. Okay, तो ये था बेटा हार्ट बीट का control. Heart beat is initiated by cardiac muscle itself, but increase और डिक्रीज इन हार्ट रेट ये कौन डिसाइड करता है? ये आपके हार्मोन एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन या न्यूरल कंट्रोल जो एक सेंटर है कार्डियोवैस्कुलर सेंटर मेड्यूला में। ओके, चलो आगे। अगला है बड़ा इंपॉर्टेंट ECG या ईकेजी, ठीक है। ECG ईकेजी वर्ड कहाँ से आया बेटा? इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम। ओके, दो टर्म है, इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ और ग्राम। अब के वर्ड क्यों यूज करते हैं? क्योंकि जो जर्मन होते हैं वो सी को कई बार के भी लिख देते हैं क्योंकि वो बोलने में के जैसा है। वैसे हम सोचते हैं ग्राफ पेपर होता है, पर ये पेपर नहीं, ये इंस्ट्रूमेंट होता है, ये वो मशीन है जिससे आप ECG डिटेक्ट करते हो। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या है? ये पेपर है जिसके ऊपर आपको ऐसा डिजाइन बन के आता है। अब ये डिजाइन क्या है?
ECG क्यों करते हैं? सबसे पहले ECG से हमें पता क्या लगता है? Electrical Activity of Heart. हमने कहा हमारा हार्ट में बिजली है, हमारे हार्ट में बिजली है, है या नहीं है? एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर रहा है। तो यहाँ पर हमने वही बिजली डिटेक्ट करनी है थोड़े फिजिक्स के इंस्ट्रूमेंट लगाकर, ठीक है। तो ये क्या डिटेक्ट करता है? It detects the electrical activity of heart, और electrical activity of heart is detected by ECG। तो हम कैसे करते हैं डिटेक्ट? अब किसी भी चीज़ का इलेक्ट्रिक करंट देखने के लिए लीड वगैरह तो लगानी पड़ेगी ना, इंस्ट्रूमेंट के साथ लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर भी हम लीड लगाते हैं। क्या लगाते हैं? लीड। यहाँ पर अगर हम नॉर्मल ECG कर रहे हैं, नॉर्मल ECG कर रहे हैं तो हम तीन लीड लगाएंगे। कितनी लीड? तीन लगाएंगे। कहाँ कहाँ? लेफ्ट रिस्ट, लेफ्ट कलाई, राइट कलाई, रिस्ट मतलब कलाई, और लेफ्ट एंकल। एंकल समझते हैं जो पैर में होता है, राइट। यहाँ पर तीन लीड लगती हैं। अगर हमें कुछ और एक्स्ट्रा देखना है, अगर हमें कुछ और एक्स्ट्रा देखना है फॉर एक्स्ट्रा एनालिसिस और अच्छे से ECG करनी है, तो हम ये तीन तो लगाते हैं, इसके अलावा छह लीड लगाते हैं चेस्ट के ऊपर, तो टोटल कितनी हो गई? नाइन। ठीक है, नॉर्मल ECG में तीन लीड लगती हैं, एक्स्ट्रा एनालिसिस में मतलब आपको और एक्स्ट्रा देखना है, स्पेशलाइज देखना है, तो टोटल नाइन लीड लगती हैं। तीन तो ये लगेंगी एक एक रिस्ट पे, एक एंकल पे, छह चेस्ट पर भी लगेंगी। पिक्चरों में देखते हो ना, चेस्ट पे लगाते हैं वो लोग, है ना। चलो, तो अब बेटा इसमें ये हम ECG क्यों करवाते हैं? मान लो किसी को बहुत दिनों से दिल में दर्द हो रहा है, ठीक है, डॉक्टर के पास गया, मुझे घबराहट होती रहती है, मेरे ना दिल में दर्द होता रहता है, मेरे को आजकल बहुत स्ट्रेस है, तो डॉक्टर क्या बोलेगा, चलो देख ECG करवा के देख लेते हैं। तो हम ECG क्यों करवाते हैं? चेक करने के लिए कि हमारा हार्ट सही काम कर रहा है नहीं कर रहा, अंदर सब कुछ सही है, सामान या नहीं है। पर ये एक्टिविटी जो हार्ट की है ये कैसे बताता है? अब ये कुछ नहीं बता रहा, ये सिर्फ करंट बता रहा है। अगर तुम्हारे हार्ट में करंट ठीक चल रहा है, हम करंट का फ्लो देख रहे हैं, ये जो है ना ये करंट की ही बनी हुई है, इस इधर हम टाइम लेते हैं इस एक्सिस पे, इधर हम वोल्टेज लेते हैं, क्योंकि अब ऑब्वियसली करंट है तो वोल्टेज तो होगा ना यार, पोटेंशियल डिफरेंस तो होगा ना यार। तो हम क्या देखते हैं, हम अगर देखते हैं कि ये नॉर्मल बंदे की ECG है, उस बंदे की भी इसके जैसी आई, तो मतलब करंट सही जा रहा है।
अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हुई बंदे में तो ये एक ना एक आधा डिजाइन खराब हो जाएगा, ठीक है, पहली बात ये। दूसरा, ये डिजाइन क्या कहते हैं, इसमें वेव्स बनती हैं। क्या बनती है? वेव्स और कॉम्प्लेक्सेस। ये जो आपको पी दिख रहा है, ये छोटा सा ऐसे उठा हुआ, इसे हम कहते हैं पी वेव। क्या कहते हैं बेटा? पी वेव। अगर आप यहाँ देख सकते हैं, ये बेटा क्या है? P wave. पी वेव कब बनती है? जब आपका एसए नोड, जब आपका एसए नोड करंट बनाता है, एक्शन पोटेंशियल बनाता है और पूरे एट्रिया को डीपोलराइज कर देता है। पूरे एट्रिया में मतलब करंट भर देता है और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो पी वेव कब बनती है बेटा? एट्रियल डीपोलराइजेशन, ठीक है। तो जिसके वजह से बेटा क्या होगा? एट्रियल सिस्टोल होगा, राइट। पी वेव के बाद आता है क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, तो इस पूरे को साथ में हम बोल देते हैं क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, ठीक है। पी वेव और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के बीच में ये दिख रही है लाइन, इसे हम पी आर या पी क्यू सेगमेंट बोल देते हैं, ठीक है, पी आर या पी क्यू सेगमेंट बोल देते हैं। उसके बाद क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो आया, ये क्यों बना? अब यहाँ वोल्टेज है, अब करंट ज्यादा हुआ। अब बेटा करंट ज्यादा कब होगा? जब अब एट्रिया के बाद करंट कहाँ जाता है? वेंट्रिकल में जाता है ना। तो जब क्यूआरएस बना मतलब उस टाइम पर बंदे का वेंट्रिकल डीपोलराइज कर रहा था, और जब भी वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन होती है तो आपको भी पता है वेंट्रिकल सिस्टोल होता है, ठीक है। तो हम कहते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू हुआ क्यू के तुरंत बाद, तो ventricular systoles begin right after Q, क्योंकि यहां पर डीपोलराइजेशन हो चुकी थी। ओके, या सीधा क्यू लिख लो, वेव मत लिखो, कंफ्यूज हो जाओगे। फिर उसके बाद बेटा आप यहाँ पर देख सकते हो एक और वेव बनी, इसका नाम है टी। अब ये जो टी है और जो एस है, इसके बीच में भी एक लाइन है, इसे हम कहते हैं एस टी सेगमेंट। क्या बोलते हैं? S T segment. T wave क्या बताती है बेटा? ये बताती है, टी वेव क्या बताती है? वेंट्रिकल अब रेस्ट करने वाले हैं, जिसे हम कहते हैं वेंट्रिकुलर रिपोलराइज। तो जब टी वेव एंड होगी तभी आपका सिस्टोल एंड हो जाएगा। तो end of T wave shows end of systole. Systole मतलब कॉन्ट्रैक्शन।
ओके, चलो तो ये बातें बेटा दो चार है जरूर याद रखना। पी वेव जब हुई तो डीपोलराइज करेंगे एट्रिया, एट्रिया सिस्टोल करेगा उसके थोड़े देर बाद। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स में वेंट्रिकल रिपोलराइजेशन कर रही है, क्यू के तुरंत बाद वेंट्रिकल सिस्टोल शुरू हो जाएगा। टी रिपोलराइजेशन कर रही है और टी जहां खत्म होगा वहां पर सिस्टोल भी खत्म हो जाएगा, राइट। तो जब भी हम देखते हैं डॉक्टर के पास, जब भी हम डॉक्टर के पास जाते हैं और ECG देखते हैं तो हमें ECG ऐसी तो नहीं मिलती, रादर ऐसी मिलती है। अगर आपने पिक्चरों में भी देखा होगा, देखा होगा ना। तो ये बेटा क्या बता रहा है, अब, अब बंदे का हार्ट तो चलता रहेगा ना, ये तो एक हार्ट बीट की थी, ये पूरी वन हार्ट बीट की थी। वन हार्ट बीट में ये होता है ना, एट्रियल सिस्टोल किया, फिर वेंट्रिकल सिस्टोल किया, फिर रिलैक्स हुआ, और ये जो है ये दोबारा पी वेव बन गई, ठीक है। तो जो हमें मिलती है ये तो बंदे के जब तक आप डिटेक्ट करते रहोगे उतने बाद जितनी हार्ट बीट चल रही है सबकी बता रही है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हमें ECG से हार्ट बीट काउंट करनी हो तो हम कर सकते हैं, पर हम कैसे करेंगे, हम इसको देखकर। अगर आप देखोगे तो पी वेव और टी वेव इसमें आप नहीं पहचान पाओगे, पर ये लंबे वाला क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आराम से पहचान पा रहे हो। तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स की काउंटिंग करने से हम हार्ट बीट काउंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बोल रही हूँ कि ऐसे मेरे पास 75 बने हैं एक मिनट में, तो मतलब बंदे की हार्ट बीट क्या हुई, 75 पर मिनट। मैंने टी और पी देखा ही नहीं, मैंने सिर्फ क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स काउंट कर लिए, क्योंकि एक हार्ट बीट में एक क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बनता है। So by counting the QRS complex we can count the heart beat per minute through ECG. तो ECG क्या बता रही है बेटा हमें, एक बंदे के दिल का हाल, उसके करंट के बारे में बता रही है, ठीक है। चलो, इसमें ऐसी वेव्स बनती हैं। ऐसी वेव्स बेटा क्यों बनती हैं इसमें, क्योंकि करंट देख रहे हैं, इधर टाइम चल रहा है, इधर वोल्टेज चल रहा है, तो जैसे जैसे करंट आएगा वो उसे डिटेक्ट करता रहेगा, राइट। चलो, ये थी ECG. आगे पढ़ेंगे दिल के दर्द, दिल की बीमारियां, <laughs> ठीक है। पहली बीमारी हाइपरटेंशन। हाइपर मतलब ज्यादा, टेंशन मतलब स्ट्रेस, ठीक है, या कह लो फोर्स, फोर्स ज्यादा। हाइपरटेंशन को समझने के लिए बेटा आपको एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज समझनी होगी, जिसका मतलब है ब्लड प्रेशर। अब ब्लड प्रेशर क्या होता है? जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड को पंप करता है, मानी बात आपने, वेंट्रिकुलर इजेक्शन में पंप ही हो रहा है ना। जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड को पंप करता है, ब्लड फोर्स से जाता है, फोर्स से जाता है, वो फोर्स या प्रेशर आपकी आयोटा पे लगता है। आयोटा ब्लड वेसल है, है या नहीं? अगर मैंने कहा ये मेरा हार्ट है, है? इसने पंप किया ब्लड, अब जोर से ब्लड इसने पंप करके बाहर फेंका, तो ये प्रेशर मेरे आयोटा पे लगा, लगा, और आगे भी इसी प्रेशर में मूव करेगा, मरेगा, करेगा या नहीं मरेगा? नहीं करेगा। तो ये जो प्रेशर है ये हमने डिटेक्ट कर लिया, पर ये कब किया? जब वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा था, सिस्टोल कर रहा था, बाहर फेंक रहा था। अब एक प्रेशर आएगा जब वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा होगा हार्ट, एक प्रेशर आएगा जब वो रिलैक्स कर रहा होगा, ठीक है। तो ये प्रेशर जो हमारे ब्लड वेसल्स पर पड़ता है, किसका प्रेशर? ब्लड का प्रेशर। किस वजह से ब्लड का प्रेशर बना? क्योंकि हार्ट तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट या फिर रिलैक्स कर रहा था, ठीक है। So what is the blood pressure guys? What is the blood pressure? It's the pressure of blood exerted, exerted मतलब किसी के ऊपर धक्का लगना, exerted on the main arteries, ठीक है, due to contraction and relaxation of heart, contraction and relaxation of heart, okay. हम जब भी ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, हम कौन सी आर्टरी से करते हैं? ये वाली से, इसे ब्रेकियल आर्टरी कहते हैं। कौन सी? Brachial artery. तो यहाँ पर ब्लड प्रेशर बेटा आपका दो तरह का होगा, मैंने कहा कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के टाइम पे अलग अलग आएगा। तो हमारा ब्लड प्रेशर बेटा दो तरह का होता है, एक सिस्टोलिक, एक होता है डायस्टोलिक। सिस्टोलिक होता है जब आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, इसे हम पंपिंग प्रेशर भी कहते हैं, और इसे हम क्या कहते हैं? रिलैक्सिंग, ठीक है। तो इस टाइम पर आपका बेटा जो हार्ट है वो रिलैक्स कर रहा है, एकदम क्या कर रहा है? हार्ट रिलैक्स कर रहा है। तो प्रेशर ज्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए? आप ब्लड प्रेशर चेक करवाने गए थे? यस। तो ये रिलैक्सेशन की वजह से है, तो इसीलिए इसको हम रेस्टिंग भी बोल देते हैं। जैसे इसको पंपिंग प्रेशर बोला, इसको हम क्या बोल देते हैं? रेस्टिंग प्रेशर, ठीक है। ये क्यों है बेटा? क्योंकि हार्ट क्या कर रहा है आपका? रिलैक्सेशन कर रहा है। तो यहाँ रिलैक्सेशन हो रही है हार्ट की, यहाँ पर क्या हो रही है? कॉन्ट्रैक्शन। तो जब कॉन्ट्रैक्शन होगी प्रेशर ज्यादा होता है, होता है ना? जब भी आपके हार्ट में पंपिंग हो रही है, कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होगा तो प्रेशर भी ज्यादा होगा। तो इसकी वैल्यू होती है 120 mm ऑफ मरकरी, और इसकी कितनी होती है? 80 mm ऑफ मरकरी, ठीक है। और ये हम डिटेक्ट करते हैं with the help of a machine. इस मशीन को हम क्या कहते हैं बेटा? स्फिग्मोमैनोमीटर।
और कौन सी आर्टरी में डिटेक्ट करते हैं? यहाँ लगाते हैं ना वो फंदा सा हम, ब्रेकियल आर्टरी में, ब्रेकियल आर्टरी में, ठीक है। ये नॉर्मल बंदे में प्रेशर होता होता है 120 80 ऐसे करके लिख देते हैं हम कभी कभी, ठीक है, upper and lower systolic diastolic. पर कभी कभी क्या होता है, आपकी बुरी आदतों की वजह से, स्ट्रेस की वजह से, जैसे स्मोकिंग की वजह से, ज़्यादा अल्कोहल की वजह से या मोटापे की वजह से आपका ब्लड प्रेशर 120 से 140 तक चला जाता है अपर वाला, और लोअर वाला बेटा अराउंड 80 से 90 तक चला जाता है। कहाँ तक चला जाता है? 90 तक। ऐसी कंडीशन अगर ज्यादा टाइम तक रहे तो उसे बेटा हम क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं हाइपरटेंशन। तो हाइपरटेंशन में क्या होता है बेटा? रेगुलर हाई ब्लड प्रेशर कितना? मोर देन और इक्वल टू 140/90 mm ऑफ मर्करी, ठीक है। ये क्यों होता है बेटा? क्या रीजन हो सकते हैं हाइपरटेंशन के? स्मोकिंग, ज्यादा स्मोकिंग कर रहे हो, ड्रिंकिंग, ज्यादा दारू वारू पी रहे हो, ठीक है, स्ट्रेस है, मोटापा है, इनकी वजह से ये हो सकता है, ठीक है। पर इससे बॉडी में क्या इफेक्ट पड़ेगा? जब आपका ब्लड प्रेशर इतना हाई रहता है तो सभी ऑर्गन्स काम भी ज़्यादा करने लगते हैं, उन पे लोड ज़्यादा पड़ जाता है, ठीक है। कई बार कैपिलरीज होती हैं, पतली होती हैं, बारीक होती है, प्रेशर से ज़्यादा ब्लड आएगा वो टूट जाएंगी, हेमरेज भी हो सकता है, या फिर फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन जो आपकी किडनी की होती है वो भी ज़्यादा प्रेशर लेगी ब्लड का, वो भी खराब हो सकती है। सो किडनी डैमेज के चांसेस है, ब्रेन डैमेज के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए हाइपरटेंशन थोड़ा बुरा होता है। तो इसमें आपके बॉडी ऑर्गन्स कैन डैमेज। ये क्या करता है बेटा? Damage to body organ like brain and kidney. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं जनाब। अगली बीमारी क्या है? अरे अथीरोस्क्लेरोसिस। इस बीमारी को हम एक और नाम से जानते हैं, कैड, कोरोनरी आर्टरी डिजीज। हमने पिछली क्लास में, जाओ भूतकाल में जाओ, एक हमने कोरोनरी आर्टरी पढ़ी थी, कोरोनरी Circulation पढ़ा था। करो करो याद करके आओ, चलो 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 याद करो क्या था।
क्या था ये, आया याद में? कोरोनरी आर्टरी वो आर्टरी थी जो आपके पूरे हार्ट को ब्लड सप्लाई कर रही थी, ठीक है, हार्ट मस्कुलेचर को। तो अगर ये आर्टरी पूरे हार्ट को ब्लड सप्लाई कर रही है, जिससे हार्ट को अपना न्यूट्रिशन मिल रहा है, हार्ट तंदुरुस्त है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो हार्ट में तो प्रॉब्लम आएगा ना, आएगा ना बेटा। तो इसीलिए यही आर्टरी रीजन है, अगर इसमें कोई खराबी आ जाए, जैसे आपने सुना होगा ब्लॉकेज हो जाती है, सुने, इसमें ही ब्लॉकेज आती है जिसकी वजह से आपको हार्ट अटैक आता है। अब ये स्टोरी कैसे है पूरी, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले एथीरोस्क्लेरोसिस क्या होता है, इसमें क्या होता है। मान लो ये आपकी ब्लड वेसल है, क्या है बेटा? Blood vessel. अब हमने बायोमोलिक्यूल में किया था, एक होते हैं बैड फैट, एक होते हैं गुड फैट, या कह लो एक एलडीएल होते हैं लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स, एक हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। अगर आपकी बॉडी में हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन कम है तो आपका एलडीएल ज़्यादा होगा रेशो में। तो एलडीएल का काम होता है कोलेस्ट्रॉल को टिश्यूज में लेकर जाना। तो ये कौन सा टिश्यूज में ले आया उसको गलती से, कोरोनरी आर्टरी के टिश्यूज, ब्लड वेसल में ले आया। तो ये एलडीएल जब आप में ज़्यादा थे तो उसने क्या किया, यहाँ पर कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट कर दिया। क्या डिपॉजिट कर दिया बेटा? कोलेस्ट्रॉल। तो ये है आपका कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो गया, हो गया, एक्सरसाइज करते नहीं हो, कुछ करते नहीं हो, तो कोलेस्ट्रॉल जम गया आपके ब्लड वेसल के अंदर, जम गया बेटा। यूजुअली ये वॉल में जमता है, ठीक है, तो सोच लेना ये वॉल के अंदर है, राइट। जैसे ही फॉरेन चीज आई तो कुछ सेल्स यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू होंगे और इन्फ्लेमेशन होगी। क्या होगी बेटा? इन्फ्लेमेशन, राइट। तो सबसे पहले क्या हुआ बेटा? कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हुआ। जब कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हुआ तो इन्फ्लेमेशन रिएक्शन शुरू होगा क्योंकि फॉरेन पार्टिकल आया है। और जब इन्फ्लेमेशन शुरू होता है, सूजन शुरू होती है, तो यहाँ पर और भी बहुत चीजें आती हैं, जैसे प्लेटलेट, जैसे कि प्लेटलेट। तो अब कौन आया? प्लेटलेट। प्लेटलेट ने बेटा बनाया प्लेटलेट डिराइव्ड ग्रोथ फैक्टर, हमने ब्लड क्लॉटिंग में भी किया था। इस ग्रोथ फैक्टर की वजह से, इस ग्रोथ फैक्टर की वजह से आपकी ब्लड वेसल मोटी हो गई। क्या हो गई यहाँ पर? ब्लड वेसल में जो स्मूथ मसल थी वो मोटी हो गई, या जो वॉल थी ब्लड वेसल की वो मोटी हो गई, और ल्यूमन क्या हो गया बेटा? नैरो। तो यहाँ पर क्या हुआ बेटा? यहाँ पर proliferation of, proliferation of blood vessel wall जिससे ल्यूमन नैरो हो गया। ल्यूमन क्या होता है? बीच वाली जगह। और ब्लड फ्लो ऑब्स्ट्रक्ट हो गया, ब्लड फ्लो ऑब्स्ट्रक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पर कोलेस्ट्रॉल के ऊपर जब बहुत सारी चीजें डिपॉजिट हो रही थी तो वो क्या-क्या चीजें थी बेटा? पहले ये सेल्स जैसे आपके मोनोसाइट जो इन्फ्लेमेशन करवाते हैं, फिर आपके ये प्लेटलेट्स, इसके अलावा इसमें कैल्शियम आयन भी डिपॉजिट होते हैं एंड कुछ फाइबर्स भी, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर बन जाता है, ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पर बना, इसे हम कहते हैं प्लाक। तो प्लाक के अंदर बेटा क्या-क्या होता है? कोलेस्ट्रॉल, जिसके ऊपर कैल्शियम, फाइबर, मोनोसाइट, प्लेटलेट, ये सब चीजें भर गई, जिससे ल्यूमन नैरो हो गया। और ल्यूमन नैरो किसकी वजह से हुआ? क्योंकि प्लेटलेट डिराइव्ड ग्रोथ फैक्टर आया, उसने इसकी वॉल भी मोटी कर दी। इमेजिन करो वॉल भी साथ में मोटी हो गई। ये लो वॉल मोटी कर दी मैंने, कर दी ना बेटा वॉल भी मोटी। अब अगर वॉल दोनों तरफ से मोटी होगी तो ल्यूमन नैरो होगा, तो दोनों के कंबाइंड इफेक्ट की वजह से, प्लाक की वजह से, इसकी वजह से plaque plus blood vessel thickening की वजह से, ब्लड वेसल वॉल के थिक होने की वजह से आपका ल्यूमन नैरो हुआ। ल्यूमन नैरो होगा तो जो ब्लड फ्लो होगा बेटा वो यहाँ से इधर से इधर नहीं जा पाएगा, ठीक है। मान लो, मान लो यहाँ से यहाँ ब्लड जा रहा है, अगर ये ब्लड वेसल है, इस ब्लड, इस ब्लड वेसल में बेटा ब्लॉकेज आ गई, यहाँ पर आ गई, यहाँ पर प्लाक बन गया। और ब्लड कैसे किधर से किधर जा रहा था? यहाँ से यहाँ, और यहाँ पे हार्ट की मसल थी, तो क्या हार्ट की मसल को ब्लड जाएगा? अब नहीं जा पाएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ फ्लो तो ऑब्स्ट्रक्ट हो गया, हो गया ना। तो जिसकी वजह से हार्ट मसल मरनी शुरू होगी। क्या होगा बेटा? हार्ट मसल की डेथ शुरू होगी। वो दूसरी बीमारी है, आगे देखते हैं। तो अथीरोस्क्लेरोसिस में बेटा क्या होता है? एक प्लाक की फॉर्मेशन होती है। प्लाक क्या होता है? कोलेस्ट्रॉल जब डिपॉजिट होता है तो उसके साथ ये चीजें भी डिपॉजिट हो जाती हैं, जिससे ल्यूमन नैरो होता है। तो ये जो ब्लड वेसल है ये हमेशा कौन सी होती है बेटा? कोरोनरी आर्टरी। तभी हार्ट को ज्यादा फर्क पड़ता है, क्योंकि ये आर्टरी ही है जो ब्लड को, जो हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है। चलो अब किसी को अथीरोस्क्लेरोसिस हो गया बेटा, ब्लॉकेज हो गई, क्या हो गई? ब्लॉकेज। तो स्टोरी शुरू करते हैं। किसी को अथीरोस्क्लेरोसिस हुआ जिसकी वजह से ब्लॉकेज हो गई ब्लड वेसल में। अब अगर ब्लॉकेज होगी, there will be no blood supply to heart.
muscle और to cardiac muscle. Cardiac muscle को अगर ब्लड सप्लाई नहीं आएगी, ना ही न्यूट्रिएंट्स आएंगे एंड ना ही ऑक्सीजन होगी। क्या होगी? ना ही ऑक्सीजन होगी। और जब हार्ट मसल में ऑक्सीजन कम हो जाती है, नो या लो, जब ब्लड नहीं आया तो न्यूट्रिएंट भी नहीं आएंगे, ऑक्सीजन भी नहीं होगी। और जब ऑक्सीजन कम हो जाती है या नहीं होती, ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं मायोकार्डियल एस्कीमिया। क्या बोलते हैं बेटा? मायोकार्डियल एस्कीमिया। अब ऑक्सीजन कम हो गई तो हार्ट की मसल को ना न्यूट्रिएंट मिल रहा है ना ऑक्सीजन मिल रही है, तो अब हार्ट की मसल मरनी शुरू होगी, हार्ट मसल की डेथ होगी। और ऐसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं जब हार्ट की मसल टूटनी शुरू होती है, मरनी शुरू होती है? Myocardial infarction. It's not infection, it's infarction. जब आपकी मसल टूटेगी, आपको इंजरी होगी अंदर ही अंदर, तो दर्द तो होगा ना यार। तो फिर इसके बाद बेटा एक पेन शुरू होगी, पेन इन चेस्ट, और ये कहां तक जाएगी? लेफ्ट आर्म तक, that radiates to left arm. इस पेन को हम कहते हैं एंजीना पेक्टोरिस। वो पेन जो हार्ट के मसल के टूटने की वजह से होती है, हार्ट के मसल के टूटने की वजह से होती है और लेफ्ट आर्म तक जाती है, उसे हम कहते हैं एंजीना पेक्टोरिस। ये पहला सिम्टम होता है हार्ट अटैक का। कल होना हो मूवी में शाहरुख खान जब नाचते नाचते गिरता है तो वो ऐसे पकड़ता है, तो मतलब उसके भी हार्ट में दर्द हो रहा है, एंजीना पेक्टोरिस हो रहा है। ठीक है, अब एंजीना पेक्टोरिस हुई बेटा, उसको हुई। अब इसके बाद क्या होगा, जब मसल की डेथ हो ही गई है, पेन शुरू हो गई है, अब बंदे का कुछ हार्ट मसल डिस्ट्रॉय हुआ, ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं हार्ट अटैक। क्या कहते हैं? हार्ट अटैक और कार्डियक अटैक। तो हार्ट अटैक और कार्डियक अटैक में बेटा क्या होता है, some part of cardiac muscle is died और डेथ और destroyed, some part of cardiac muscle death. ठीक है, अब दूसरी चीज आपने एक और सुनी होगी बेटा, कार्डियक अरेस्ट। तो ये क्या होता है फिर, जब मान लो एक तो कुछ परसेंटेज ही मसल का डेड हुआ और बंदा दोबारा रिवाइव कर सकता है, उसको अगर हम ट्रीटमेंट दे वो बच सकता है, ये एक होता है कार्डियक अटैक या हार्ट अटैक। पर अगर मैक्सिमम पोर्शन हार्ट के मसल का डाई हो गया, मर गया और हार्ट एकदम से बीट करते करते रुक गया, उसे हम कहते हैं cardiac arrest. So cardiac arrest क्या है? Sudden stoppage of heart, sudden stoppage of heart beat.
ठीक है, आगे फिर अगली बीमारी है बेटा हार्ट फेलियर। हार्ट अटैक में सिर्फ कुछ पार्ट मसल का मरा था, बंदा जी सकता है फिर भी। कार्डियक अरेस्ट में बिल्कुल ही हार्ट बंद हो गया एकदम से। और हार्ट फेलियर में फिर क्या होता है, हार्ट फेलियर में इसे हम कंजेस्टिव लंग डिजीज भी कहते हैं। इसमें क्या होता है बेटा, आपका हार्ट बूढ़ा हो गया है, तो the heart is not able to pump the blood effectively. आपका हार्ट प्रॉपरली ब्लड पंप नहीं कर पाएगा, अच्छे से पंप नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो ऐसी बीमारी को हम बेटा क्या कहते हैं, हार्ट फेलियर कहते हैं। That means the state of heart when it is not pumping the blood effectively enough to meet the needs of the body. अगर वो पंपिंग प्रॉपरली नहीं करेगा तो कार्डियक आउटपुट गिर जाएगा। ठीक है, पूरे बॉडी को, पूरे बॉडी को ऑक्सीजन नहीं जाएगा। तो सबसे पहला जो सिम्टम होता है इसमें बेटा वो क्या होता है, common symptom congestion of lung. तभी से कंजेस्टिव हार्ट डिजीज कहते हैं, लंग सिकुड़ने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो ये होता है आपका हार्ट फेलियर। ये ज़्यादातर बुढ़ापे में होता है या फिर हार्ट आपका प्रॉपरली कह लो वेल इनफ नहीं है, आपकी आदतें ऐसी है कि हार्ट आपका स्ट्रांग नहीं है। ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना कार्डियक आउटपुट अगर यहाँ गिर रही है तो कार्डियक आउटपुट क्या बढ़ाई भी जा सकती है, एक तो हार्ट बीट के कंट्रोल से बढ़ाई जा सकती है, दूसरा आपके जो एथलीट्स होते हैं वो बहुत ट्रेनिंग करते हैं एंड ट्रेनिंग में वो अपने हार्ट मसल को स्ट्रॉन्ग करते हैं जिससे उनका कार्डियक आउटपुट बढ़ जाता है। तो यस, हम कार्डियक आउटपुट को बढ़ा भी सकते हैं विद ट्रेनिंग। आगे अब बेटा इन बीमारियों में आपके ECG में क्या आएगा। अब हमने कहा किसी को एंजीना पेक्टोरिस हुई, अब डॉक्टर के पास जाएगा, डॉक्टर उसकी ECG तो करेगा करेगा ना, ठीक है। तो क्या होगा अगर उस बंदे की कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज है, उसे एथेरोस्क्लेरोसिस है, तो उसका पीआर सेगमेंट उठा हुआ होगा। हमने किया था ना यहाँ पर पीआर सेगमेंट, ये उसका पीआर सेगमेंट उठा हुआ होगा, फाइन। अब अगर, अगर उसको मायोकार्डियल इन्फार्क्शन है, मतलब उसके मसल की डेथ हो चुकी है कार्डियक मसल की, उसका क्यू आर और एस टी सारा कुछ उठा हुआ होगा। अगर उसमें ऑक्सीजन की कमी है, जिसे मायोकार्डियल इस्कीमिया कहते हैं, तो उसका एस टी डिप्रेस्ड होगा और टी भी फ्लैट हो सकता है। ठीक है, तो ये होता है क्योंकि मायोकार्डियल इस्कीमिया में भी तो बेटा ऑक्सीजन कमी होता है ना, राइट, तो दोनों one and the same thing. तो बेटा ये जरूर याद कर लेना कि कब क्या क्या होता है, ये ECG में चेंजेस आती हैं जब किसी बंदे को कोई बीमारी होती है, तो वहीं से डॉक्टर कंपेयर करता है, नॉर्मल में ऐसी थी आपकी तो ये उठी हुई है, तो एक कॉमन ट्रेंड होता है। तो जिनको भी एथेरोस्क्लेरोसिस होगा उनका ये उठा हुआ होगा। ठीक है, चलो अब बेटा अब आपकी बारी है, मैंने आपको बहुत पढ़ा दिया है, क्वेश्चन करो जी क्वेश्चन। चलो, A symptom of acute chest pain appears when no enough oxygen is reaching the heart muscle is known as. Simple. Pain word आ गया, chest pain acute.
ऑक्सीजन नहीं था क्योंकि सेल डेथ हुआ तो दर्द हुआ, जिसे हम कहते हैं एंजीना पेक्टोरिस। तो answer is 1। Okay, next, cardiovascular centre is present in, कहाँ होते हैं सेंटर? मेड्यूला में। ये तो सिंपल है, आंसर 3। तो कार्डियोवैस्कुलर सेंटर बेटा क्या कहाँ पढ़ा था हमने? यहाँ पढ़ा था ना Control of Heart Beat में। देवी और सज्जनों, आ गया हार्ट बीट का कंट्रोल, ये रहा। तो यहाँ पर बेटा हमने लिखा था कार्डियोवैस्कुलर सेंटर कहाँ पर है बेटा? मेड्यूला में। आगे, end of T wave marks the end of diastole, systole, repolarization, both 1 and 3। जब भी टी वेव एंड होती है तो क्या एंड होता है बेटा? सिस्टोल एंड होता है, क्योंकि तब रिपोलराइजेशन टी वेव से तो होती है, पर एंड किसका होगा? रिपोलराइजेशन का एंड नहीं होगा, रिपोलराइजेशन तो शुरू होगी। तो आंसर होगा 2। आगे, find the incorrect statement. Adrenal medullary hormones can also increase the cardiac output. A patch of this tissue is present in the right upper corner of the right atrium called the sinoatrial node. Next, in heart failure, the heart muscle is suddenly managed by an inadequate blood supply. The P wave represents electrical excitation of the atria. पहला कह रहा है अगर एड्रेनलिन, एड्रेनलिन का जो, जो भी एड्रेनलिन, एड्रेनलिन जो हार्मोन है एड्रीनल ग्लैंड का, वो अगर आता है तो वो कार्डियक आउटपुट बढ़ा देता है, बिल्कुल ठीक, क्योंकि उससे हार्ट बीट बढ़ती है। सेकंड कह रहा है एक राइट अपर कॉर्नर पे राइट एट्रियम पे पैच होता है, उसे एस ए एन कहते हैं, ये भी ठीक है। हार्ट फेलियर में हार्ट मसल ब्लड सप्लाई के ना होने से डेड नहीं होती, ये हार्ट अटैक में होता है। हार्ट फेलियर में तो हार्ट बूढ़ा हो गया है, पंप नहीं प्रॉपरली कर रहा, तो ये स्टेटमेंट गलत, तो आंसर हुआ 3। फोर्थ भी देख लेते हैं क्या कह रहा है बेटा। फोर्थ कह रहा है P wave represent electrical excitation of atria, जिसे हम डीपोलराइजेशन भी कहते हैं, करंट लगना कहते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो आंसर होगा बेटा यहाँ तीसरा। आगे, What would be the heart rate of a person if the cardiac output is 5 liter? Blood volume in the ventricles at the end of diastole is 100 ml and at the end of ventricular systole is 50 ml. अब बेटा उसने ना बिल्कुल, ये वैसे PYQ है एक, ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना था। सबसे पहले तो कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला लिख लो, stroke volume into heart beats per minute, ठीक है। हमने ढूंढना क्या है, हार्ट बीट्स पर मिनट, जिसे हम हार्ट रेट कहते हैं। कार्डियक आउटपुट दी है 5000 एम एल, जिसे हम 5 लीटर कहते हैं, ठीक है। अब उसने स्ट्रोक वॉल्यूम डायरेक्टली नहीं दी, उसने कहा EDV end diastolic volume कितना है? 100 ml, जो हमने 130 किया था नॉर्मल बंदे में किया था ना। उसके बाद उसने कहा जब सिस्टोल एंड हो गई तो 50 ml ही रह गया, तो मतलब एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम है 50 ml। 100 में से 50 निकाल दो, वो ब्लड बाहर चला गया। यही किया था ना, नहीं याद आ रहा? ये देखो बच्चे, इधर हमने किया था कि अगर 130 ml पूरा भरा होता है वेंट्रिकल का, वो उसने 100 दे दिया और 70 बाहर निकल गया तो 60 ही बचा। तो उसने हमें ये और ये वैल्यू दे रखी है, end diastolic volume systolic volume दे रखा है। ये अपने आप निकल जाएगा ना, 130 में से 60 निकालो तो 70 ही आते हैं ना। तो वैसे ही हमें यहाँ पर स्ट्रोक वॉल्यूम इसी तरीके से निकालनी थी, इसी तरीके, तरीके से निकालनी थी। तो मतलब स्ट्रोक वॉल्यूम फिर कितनी हुई, 100 minus 50 is 50 only, into heart beats per minute. तो हार्ट बीट्स पर मिनट कितनी आई बेटा, 5000 बाई 50, which is 100 beats per minute. Okay, तो आंसर आपका क्या हुआ बेटा, first, that is 100 beats per minute. Okay, तो ये इसका आंसर ऐसे निकलना था। आगे आगे है हमारी बहुत बड़ी धन्यवाद आपको, और ऐसे ही प्यार बनाए रखिए और इसी तरह से आप बहुत ज़्यादा पढ़ाई करिए। हम और चैप्टर्स लेकर आएंगे आपके साथ। तब तक के लिए एक जुनून, एक जोश अपने अंदर बढ़ाए रखें और रोज़ मैम को याद करें और याद करें कि मैम क्या कहती है हमेशा, एनसीईआरटी पढ़नी है। बाय बाय बेटा, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अपना ध्यान रखो, हेल्थ वाइज भी, माइंड वाइज भी, अपना दिमाग और हेल्थ दोनों ठीक रखो, तभी आप कुछ कर पाओगे और मेहनत करो जितनी कर सकते हो। Bye bye.